जैसे दुनिया में डिजिटल चीजों का ट्रेंड दाने लगा, उस कारण काफी चीजे रिप्लेस हो गए। पहले लोग ट्राविलिंग या शॉपिंग करते वक्त पैसे रखते थे, लेकिन अब प्लास्टिक मनी यानि डेबिट क्रेडिट कार्ट के इस्तमाल करते हैं। बदलते वक्त के साथ क्रेडिट कार्ड्स ऑनलाइन पेइमेंट एप से रिप्लेस हो गए हैं। जैसे टेकनोलोजी और ज्यादा एडवांस होने लगी हैं, एक वक्त ऐसा आएगा जब आपको क्रेडिट या डेबिट कार्ड्स संभालने का टेंशन नहीं होगा, ना तो पेइमेंट एप्स की सरुवत पड़ेगी। हम इनसानों की काफी बार चीजे भूलने की आदत होती हैं, कभी घर की चावी भूल जाते हैं, ट्रेन टिकेट और कभी कबर पैसो का वालेट भी भूल जाते हैं, लेकिन आप इन चीजों को संभालने या भूलने का टेंशन नहीं होगा, कितनी खुशी की बात होगी ना, बिनना कोई सामान लिया आप आराम से खूम सकते हैं, आप सोच रहे होंगे कि ये पॉसिबल कैसे होगा, ये सब पॉसिबल है RFID Microchip Implanting करने से, बहुत लोग Microchip Implanting के बारे में नहीं जानते हैं, लेकिन स्वीडन में 4000 लोग औरेड़ी इस टेकनोलोजी का इस्तमाल कर रह इसे काम करता है, वो इस वीडियो में हम देखेंगे, लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले, मोबैल फोन आने के पहले, लोग अपना Personal Identification, Medical History, Medications और Emergency Contact Information, Diary मे सेव किया जाता है, जिस तरह आपका Important Personal Data फोन में सेव रहता है, उसी तरह इस Microchip में सारे Information स्टोर की जाती है, आप सोचेंगे, छोटे से चिप में कैसे सब Information स्टोर हो सकती है, RFID Microchip, Real में एक छोटा Two-Way Radio जैसा होता है, ये Microchip दिखने में चावल के दाने जितना छोटा ह होता है, लेकिन इस चिप में Digital Information स्टोर करने की पूरी capability होती है, इस चिप का 16-digit Unique Identification Number होता है, जिस कारण आपकी Information सेक्योर रहती है, जिसकी Information एक्स्टरनल डेटाबेस से लिंक्ड होती है, जिस से इंसान का Identification, Medical History, Contact Information स्टोर रहती है, सिर्फ इतना ही नहीं, तो व्यक्ति क Criminal Information भी इस चिप में स्टोर रहती है, इस टेक्नोलोजी की कारण व्यक्ति को तुरंत पहचानना आसान हो जाता है, स्वीडन में अब तक 4000 लोगों ने इस Micro Chip को अपने हाथ में Implant किया है, चावल जितना छोटा Micro Chip, Silicate Glass से कवर होता है, और एक छोटी सी Surgery से ये चिप हाथ में Implant किया जाता है, अब सोचेंगे कि ये सिर्फ scientific fantasy है या practically work भी करता है, तो चलिए इस से related कुछ examples देखते है, Micro Chip Real में सही काम करता है या नहीं, उस पे स्वीडन में research किया था, research के डौरान हैंस जोबल्स नाम के व्यक्ति ने सवाल पूछे थे, क्या फरक पड़ता है जब Hands ने कहा कि Micro Chip के कारण आपको काफी सारी चीज़े संभलनी नहीं पड़ती है, सबसे important सुबह घर से निकलते वक्त याद नहीं रखना पड़ता, wallet, चाव या, payment card, सब चीज़े ली है या नहीं, जैसे मैंने शुरुआत में कहा था, हम इंसानों को चीज़े भूलने की आदत होती है, इसलिए घर से निकलते वक्त ज़रूरत की चीज़े दस बार चेक करते हैं, यह सारी चीज़ों को याद रखना और संभालने से Micro Chip का इस्तमाल काफी convenient लगता है, इस अनोखी टेकनोलोजी के कारण, आज के वक्त में Sweden, world's first cashless society बन गई है, जहां के economy, digital innovation पे चलती है, Sweden की rail company ने year 2000 में passengers के हाथ से Micro Chip scan करके ticket fare collect करने का rule शुरू किया है, यहां पे paper tickets का इस्तमाली नहीं होता है, मतलब सोचिए यह technology एक तरह से eco-friendly भी है, Digital Payment के terms में Sweden, world's most high-tech country कहलाती है, इस तरह से यह Micro Chip external database से linked होता है, जिसमें व्यक्ति की सारे information stored होती है, और इस Micro Chip का 16-digit identification number मानो आपके mobile number जैसा होता है, जो किसी particular इंसान के नाम पे registered रहता है, यह सारी बाते सुनके आप यह जानने के लिए excited होंगे कि इस technology की शुरुवात कै से हुई, Micro Chip Implant Super Cool Technology fine करने में तीन व्यक्तियों ने अपना योगदान दिया था, सबसे पहले इस Micro Chip का experiment year 1998 में Kevin Ravik नाम के British Scientist ने किया था, उसके बाद Mark Gerson नाम के British Scientist ने RFID device पे glass capsule का implementation किया था, जैसे मेरे शुरुवात में कहा था, यह चावल के दाने जितनी छोटी होती है, इसलिए उसे प्रोटेक्ट करना Silicate Class का cover लगाया जाता है, यूमन बोडी में इस चिप को कैसे implant कर सकते हैं, उसका आइडिया Scientist Mark Gerson का था, Micro Chip किस तरह काम करेगा, वो भी इस Scientist Mark Gerson ने ही साबित कर दिखाया था, Amal Craftra नाम के Biohiker ने सबसे पहले इस चिप को practically इस्तमाल किया था, Micro Chip का practical experiment successful होने के बाद, इसको स्वीडन में इस्तमाल किया चाने लगा, आपके इस टेक्नोलोजी के बारे में क्या विचार है, सब जगा इस्तमाल होनी चाहिए या नहीं, तो आपके व्यूज हमें कमेंट से हुआ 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 हुआ